जैपूर से अब आपको खबर बता दें प्रवासियों की पहली फ्लाइट जैपूर एरपोर्ट पहुंची लंदन में फसे 148 प्रवासियों को लेकर ये फ्लाइट पहुंची एरपोर्ट पर सभी प्रवासियों की थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है आरुग्य सेतू और प्रवासियों की पहली फ्लाइट जैपूर एरपोर्ट पहुंची और यहां पर सभी की थर्मल स्क्रीनिंग हुई और साथ ही आरुग्य सेतू एप को डाउनलोड करवाया गया अब बसों से इन यात्रियों को इन प्रवासियों को क्वारेंटाइन सेंटर्स भेजा जाएगा प्रवासियों की ये पहली फ्लाइट जैपूर एपोर्ट पहुँची लंदन में जो 148 प्रवासी फंसे हुए थे उन्हें लेकर ये फ्लाइट जैपूर पहुँची और एपोर्ट पर प्रवासियों की थरमल्स स्क्रीनिंग की गई आरोगय सेतू और राज कोविड एप यहां पर डाउनलोड करवाया गया और प्रवासियों को बसों से अब क्वारंटाइन सेंटर पहुचाया जो आएगा लंदन में फंस 148 प्रवासियों को लेकर ये फ्लाइट जैपूर पहुची और एपोर्ट पर सभी प्रवासियों की यहां थरमल्स क्रीनिंग की गई साथी आरोगय सेतू और राज कोविड एप डाउनलोड सभी प्रवासियों से करवाया गया और अब इन प्रवासियों को बसों से क्वारंटाइन सेंटर पहुचाया जाएगा थर्मल स्क्रीनिंग वहाँ पर सभी आत्रियों की हुई उसके बाद राज कोविड और साथ यारोग्य सेतू एप को डाउनलोड करवाय गया क्योंकि यह कहीं न कहीं बहुत जरूरी यहाँ पर हो जाता है विदेश से लौटे हैं और तमाम एहतियात यहाँ पर बढ़ती गई अब बसों से इन्हें क्वारंटाइन सेंटर्स भेजा जाएगा थर्मल स्क्रीनिंग सबसे पहले इन की गई और उसके बाद आरोग्य सेतू एप और राज कोविड एप सभी यातरियों से सभी प्रवासी जो थे उनसे डाउनलोड करवाया गया तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो प्रवासी हैं उनके समान को यहाँ पर सेनेटाइज किया जा रहा है ताकि किसी भी प्रकार के संक्रमन जो है उसका खत्रा यहां पर ना हो तमाम एहतियात बढ़ती ज़ा रही है लगाता टीवी स्क्रीन पर आप तस्वीरे देख पा रहे हैं वुदेशी प्रवासियों की घर वापसी होगी